वहाँ से पियम मोदी ने रावल गांधी पर खटाखट वाला प्रहार किया। पियम ने कहा अब इंडी में सब कुछ खटाखट अंदाज में होने वाला है। महलों में पैदा होने वाले इन सहजादों को ना महनक की आदस है और ना ही नतीजे लाने की। इसलिए कहते हैं देश का विकास अपने आप होगा और कहते क्या हैं विकास कहते होगा बोले खटाखट खटाखट ये सोचते हैं भारत आत्मंदिर पर अपने आप बन जाएंगे और कोई फूचता है तो कहते हैं तो बहले खटाखट खटाखट ये सोचते हैं नए ग्राइंगे और कोई पूजे कैसे हैं, खटाखट, खटाखट, एस होते हैं, भाड़ते गरी भी दूर हो जाएगी, कोई पूजे कैसे, तो बर्याद खटाखट, खटाखट, अरे कोई नके दिमाग कोब Hugo जराब बता वो, कर अब राहीच वरेली की जनता भी खटाखट, अमेटी से गए राए बरेली से भी जाएंगे साथियों देश चलाना सोने की चमट लेकर के पैदा हुए बच्चों का कहन नहीं है आप से नहीं हो पाएगा चार जुन के बाद मोदी सरकार बनेगी तो आपको पता है और भी बहुत कोज होगा बताओ क्या होगा बताओ ये इंडी गड़बंदान तूटकर के बिखर जाएगा खटा कट खटा कट पराजय के बाद बली के बकरे को खोजा जाएगा खटा कट खटा कट और सहजादे चाहे वो लखनव वाले सहजादे हो या दिल्ली वाले ये सहजादे गर्मी की छुट्टियों पर विदेश निकल जाएगे कट खटा कट